हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मछली, फिश देखने वाले हैं। तो मछली हम लोग देखेंगे कि Cartilaginous जो मछली होती हैं और जो बोनी मछली होती हैं, तो उसके बारे में पूरा देखने वाले हैं। और आप लोग लास्ट तक वीडियो वीडियो ज़रूर देखिए, सब एकदम हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, कभी आप क्वेश्चन नहीं गलत करेंगे एंट्रेंस एग्जाम में। तो लास्ट तक ज़रूर वीडियो आप लोग देखिए। तो ये देखिए वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट को डिवीजन किया गया, डिवाइड किया गया एग्नेथा जिसमें जा जो होता है एब्सेंट होता है, और एक होता है गैंथोस्टोमेटा जिसमें जा जबड़ा मीन्स प्रेजेंट होता है। और अब गैंथोस्टोमे गैंथोस्टोमेटा को सुपर क्लास में डिवाइड किया गया है। ये देखिए किसमें, पिसीज में किया गया है और टेट्रापोडा में किया गया है। अब हमको पढ़ना क्या है, यही पिसीज पढ़ना है। पिसीज क्या होता है? पिसीज होता है ये एक मत्स्य, जो मछलियों का वर्ग नहीं होता है उसी को कहते हैं पिसीज, मछलियों के वर्ग को, मत्स्य वर्ग को। जैसे एक बार क्वेश्चन यही पूछा गया था, यहीं पे आप लोग लिख लीजिए, नहीं तो अभी मैं भी भूल जाऊंगा आप भी। तो यहीं पे लिख लीजिए P I S C I P C C U L T U R E, P C culture. P C culture कहीं पे दिखे तो ये समझिए फिश फार्मिंग की बात हो रही है। Fish farming, F F A R M I N G, fish के पैदा करने को क्या कहते हैं, फिश फार्मिंग को क्या कहते हैं, पीसी कल्चर कहते हैं। और यहीं पे अभी आगे मिलेगा कि स्टडी ऑफ फिश को क्या कहते हैं, इक्थियोलॉजी कहते हैं, तो अभी वो भी हो जाएगा। तो ये देखिए क्या है, पिसीज क्या है, जिसमें क्या होगा, बियर फिन्स, फिन्स पाया जाएगा। और क्लास, क्लास क्या है, हम लोग को कौन सा क्लास पढ़ना है, कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिक्थीज। तो ये हम लोग को दो, Chondrichthyes means cartilaginous fish और ऑस्टिक्थीज मीन्स bony fish. तो ये चीज़ हमको आज पढ़ना है। चलिए अभी मैं ये देखिए पूरी स्लाइड आप लोग देख लीजिए आराम से, और यही पूरा डिस्कस करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट सभी बातें एकदम कंफर्म हो जाएंगी। जैसे देखिए फर्स्ट पॉइंट ये देखिए पिसीज, पिसीज को क्या कहते हैं, मत्स्य वर्ग बोलिए या मछलियों का वर्ग बोलिए। अब फर्स्ट पहले यही क्वेश्चन पूछा गया था कि फर्स्ट सक्सेसफुल क्लास कार्डेटा का सबसे सक्सेसफुल क्लास कौन सा होता है, तो पिसीज ही होता है। Due to their success is the largest super class of vertebrate का लार्जेस्ट क्लास यही है। Fishes are the first evolve vertebrate, सबसे पहला वर्टिब्रेट कौन हुआ था, वो है फिश, मछली ही है। फर्स्ट इवॉल्व फिश, सबसे पहली जो मछली पैदा हुई थी, इवॉल्व हुई थी, उसका नाम था ऑस्ट्रेकोडर्म। क्वेश्चन पूछा गया है। ओरिजिन ऑफ जॉलेस फिश, जिसमें ओरिजिन ऑफ जॉलेस फिश कौन सी थी, किस पीरियड में आया था, आर्डोविशियन पीरियड में। ओरिजिन ऑफ जा फिश, जिसमें जबड़ा पाया जाता है वो फिश किस पीरियड में इवॉल्व हुई थी? सिलूरियन पीरियड में। ये तो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाने के चांस हैं कि golden age of fish, fish की गोल्डन एज किस पीरियड को कहते हैं? तो डिवोनियन, एकदम रट लीजिए। गोल्डन एज ऑफ फिश किस पीरियड को? डिवोनियन पीरियड को कहते हैं golden age of fish. Study is called, fish की स्टडी को क्या कहते हैं? इक्थियोलॉजी। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए अब हम लोग क्लास शुरू करते हैं। कॉन्ड्रिक्थीज, ये देखिए कॉन्ड्रिक्थीज को क्या कहते हैं? Cartilaginous फिश बोलिए या फिर आप इलास्मो ब्रांची बोलिए। तो का, कार्टी अब आपको क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है? कॉन्ड्रिक्थीज Cartilaginous फिश पढ़ना है। इसके बारे में अच्छे से पढ़िए और हर एक पॉइंट को अच्छे से देखिए ताकि क्वेश्चन गलत ना हो एंट्रेंस एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कान ये जो Cartilaginous फिश होती हैं ये कहाँ पे हों, हैबिटाट इनका ये कहाँ पे रहती है? Marine fish. Marine water क्या, मैराइन वाटर आप ऐसे कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट बना के रखिए ना कि मैराइन वाटर वो वाटर होते हैं जो समुद्री पानी होता है वही होता है मैराइन वाटर। मैराइन वाटर को आप गंदा वाटर मान के चलिए, जिसमें तैरने के लिए परेशानी होगी, अंडा देने के लिए परेशानी होगी, तो ये मैराइन वाटर आप मड वाटर मान के चलिए, कीचड़ वाला पानी। वैसे तो होता नहीं कीचड़, लेकिन आप मान के चलिए ना कॉन्सेप्ट डेवलप करके, तो क्वेश्चन गलत नहीं होता है। तो ये चीज़ है। अब ये देखिए बॉडी शेप, Cartilaginous फिश की जो बॉडी होती है वो स्ट्रीम लाइंड होती है, एकदम सीधी होती है। स्किन कैसे होगा? स्किन टफ होगा, कंटेनिंग माइन्यूट, इसमें प्लेक्वाइड स्केल पाया जाता है। प्लेक्वाइड स्केल क्या होती है? टूथ, ये बाद में क्या जैसे टीथ दांत नहीं होता, टूथ लाइक होता है, इसीलिए काफ़ी हार्ड होती है। प्लेक्वाइड स्केल पाया जाएगा किसमें? कॉन्ड्रिक्थीज फिश में प्लेक्वाइड स्केल पाया जाएगा। और इंडोस्केलेटन कैसा पाया जाएगा? Cartilaginous फिश में जो इंडोस्केलेटन पाया जाए, इंडोस्केलेटन पाया जाएगा किसमें? Cartilaginous फिश में। और माउथ कैसा पाया जाएगा? वेंट्रली पाया जाएगा। वेंट्रली मीन्स माउथ जो होता है वो नीचे पाया जाएगा, वेंट्रली साइड में पाया जाएगा। और स्क्रोलल वाल भी पाया जाता है इसमें। scroll scroll wall is present in intestine में पाया जाता है, जो एब्जॉर्प्शन सरफेस एरिया को बढ़ाता है स्क्रोल वाल। ये Cartilaginous फिश में पाया जाता है। चलिए Cartilaginous फिश में गिल स्लिट देख लेते हैं कि गिल स्लिट कैसा पाया जाएगा, कितना पाया जाएगा। गिल स्लिट जो गिल स्लिट तो इसमें ज़्यादा पाया जाएगा ना, क्योंकि इसको सांस लेना है फेफड़े से, उससे गिल स्लिट से। तो ये देखिए इसमें पाँच से सात पेयर गिल स्लिट पाई जाएगी और सेपरेट अलग अलग पाई जाएगी और विदाउट अपरकुलम, कोई गिल कवर इसमें नहीं पाया जाता। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें without operculum, gills cover without मतलब नहीं पाया जाएगा। और एयर ब्लेडर, स्विम ब्लेडर भी बोलते हैं इसी को, due to absence of air bladder cartilaginous fish में Absence of air bladder, air bladder नहीं पाया जाता। ये भी इम्पॉर्टेंट है कि जो एक्सक्रीशन होता है किस में, Cartilaginous फिश में एक्सक्रीशन कैसा होता है, तो यूरियोटेलिक होता है। यूरियोटेलिक मीन्स ये क्या निकालेगा, यूरिन निकालेगा, तो यूरियोटेलिक होता है। कॉर्डल फिन्स कैसा पाया जाएगा, ये हेट्रो हेट्रोसीरल पाया जाएगा। हेट्रोसीरल मीन्स असिमेट्रिकल होता है। तो ये चीज़ हो गया। नेक्स्ट चलिए रिप्रोडक्शन देख लेते हैं कि रिप्रोडक्शन किस टाइप का होगा। मेल और फीमेल सेक्सेस are separate, मतलब मेल और फीमेल अलग अलग होंगे, एक ही में नहीं होंगे। मेल में क्या पाया जाएगा, पेल्विक फिन्स पाया जाएगा, बियर्स क्लास्पर पाए जाएंगे। तो मेल में पेल्विक फिन्स पाया जाएगा और बियर क्लास्पर, क्लास्पर्स क्या होते हैं, पेनिस लाइक होता है। फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, ये इंपॉर्टेंट है कि Cartilaginous फिश में फर्टिलाइजेशन जो होता है वो इंटरनल पाया जाएगा, क्योंकि मैराइन फिश है इसी वजह से इसमें इंटरनल पाया जाएगा। और मेनी ऑफ देम, जो अधिकतर Cartilaginous फिश होती हैं वो बीबी पैरस होती हैं। बीबी पैरस मीन्स बच्चा पैदा करती हैं, अंडा नहीं। ये देखिए notochord present throughout life, पूरे लाइफ में नोटोकार्ड प्रेजेंट होती है Cartilaginous फिश में। These these fish मतलब Cartilaginous फिश are predaceous, मतलब प्रे और प्रेडेटर का खेल होता है। Teeth are modified placoid scale, ये देख लीजिए टीथ जो होता है मॉडिफाइड हो जाता है प्लेकॉइड स्कल्स में, आर ब्रेकली डायरेक्टेड। तो ये चीज़ मैंने बताया था कि प्लेकॉइड स्कल किस में पाया जाएगा, Cartilaginous फिश में। अब इसका एग्जाम्पल आप रट रटना तो पड़ेगा, क्योंकि Cartilaginous फिश और bony fish जितनी होती हैं ट्रू फिश होती हैं, और जो फिश होती हैं अलग अलग फाइलम की वो Fals Fish होती हैं। तो Cartilaginous फिश का ये देखिए, ये एग्जाम्पल आप देख लीजिए। सिमारा, सिमारा को क्या कहते हैं, रैट फिश कहते हैं। ये क्या लिखा है, रैट फिश लिखा है, R A T, rat fish को क्या कहते हैं, सिमारा कहते हैं। नेक्स्ट स्कोलियोडान, ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्कोलियोडान को इंडियन डॉग फिश कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है ऐसे कि इंडियन डॉग फिश का क्या नाम है, स्कोलियोडान। और ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि चार कारोडान, चार कारोडान को ग्रेट व्हाइट शार्क कहते हैं। ग्रेट व्हाइट शार्क, ये जो शार्क मछली होती है, एक बार क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था कि समुद्र का राजा किसको कहते हैं, किस मछली को समुद्र का राजा कहते हैं, तो शार्क मछली को ही कहते हैं। ये चीज़ अच्छे से देख लीजिएगा। प्रिस्टिस का क्या कहते हैं, साफिस कहते हैं। टारपीडो, ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि torpedo electric ray, torpedo electric ray, ऐसे याद करिए। टारपीडो, टार मीन्स तारपीडो, तार, तार से याद करिए इलेक्ट्रिक, तार में ही तो इलेक्ट्रिक चलता है, तो टारपीडो को इलेक्ट्रिक रे कहते हैं। और ट्राइगान को क्या कहते हैं, स्टिंग रे कहते हैं। तो ये इतना आप अच्छे से याद कर लेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन गलत नहीं होगा Cartilaginous फिश से। अब चलिए देखते हैं हम लोग Osteichthyes. Osteichthyes means bony fish. Bony fish के बारे में देखते हैं। ये तो फ्रेश वाटर में ही पाई जाएगी, एकदम साफ सुथरे वाटर में पाई जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा, इंटरनल नहीं होगा। ये देखिए, चलिए देखते हैं।
टीलोस्टोमाई कहते हैं। और इसमें both marine and fresh water दोनों में पाया जाता है। ये अच्छी बात है कि जो ऑस्टिक्थीज bony fish होती हैं वो मैराइन में भी पाई जाती हैं और फ्रेश वाटर में भी। और इनकी बॉडी भी स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है, सेम होती है जैसे Cartilaginous की होती है। और स्किन कैसा होगा, स्किन में इसमें गैनोइड, साइक्लोइड और टीनोइड स्केल पाई जाती हैं, तीनों स्केल पाई जाती हैं। किसमें, प्लेक्वाइड स्केल किसमें पाई जा रही थी, वो प्लेक्वाइड स्केल Cartilaginous में, और इसमें तो टीनोइड पाई जाती है। हाई बोनी, बोनी जो इसमें होता है, बोनी इंडोस्केलेटन इसमें भी पाया जाएगा। माउथ is mostly terminal पाया जाएगा, इसमें माउथ जो एकदम सेम जो होता है एकदम सामने की तरफ पाया जाता है, टर्मिनल पाया जाता है। और इसमें जो होता है क्या एब्सेंट होता है माउथ के बाद। इसमें क्या था ये देखिए, माउथ के बाद अभी मैं दिखाता हूँ। माउथ के बाद just scrollal wall, scroll scroll wall जो था ये bony fish में एब्सेंट था। और गिल स्लिट चलिए देखते हैं, गिल स्लिट जो है इसमें देखिए, इसमें गिल स्लिट जो है bony fish में गिल स्लिट जो है कैसी पाई जाती है, फोर पेयर्स गिल स्लिट पाई जाएगी। कितना पेयर्स, फोर पेयर्स। ये देखिए वहाँ से पाँच से सात था उसमें, इसमें four pair of gill slit पाया जाएगा। किसमें, फोर पेयर्स गिल स्लिट, क्योंकि ये स्वच्छ पानी में रहती हैं तो गिल स्लिट का ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, ऐसे याद कर लीजिए। और कवर्ड बाय एंड अपर कुलम, और इसमें क्या पाया जाता है, जो इनकी ये गिल्स होती हैं कवर्ड होती हैं अपर कुलम में, गिल्स कवर इसमें पाया जाएगा, क्योंकि साफ़ सुथरा पानी है तो इसलिए इसमें पाया जाएगा क्या, अपर कुलम पाया जाएगा, गिल्स कवर पाया जाएगा किसमें, bony fish में। ईयर ब्लेडर देख लीजिए प्रेजेंट होता है, रेगुलेट बायोन्सी को मेंटेन करता है। और यहाँ पे क्या था, यूरियोटेलिक था। यहाँ पे जो फ्रेश वाटर फिश होती हैं, bony fish होती हैं, bony fish मैराइन और फ्रेश वाटर दोनों होती हैं, तो ये bony fish में अमोनोटेलिक होती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि bony fish अमोनोटेलिक होती है। अमोनोटेलिक मीन्स मान लीजिए पानी अधिक होता है तो अमोनिया सिक्रेट करेंगी, तो अमोनिया सिक्रेट करने के लिए पानी की मात्रा अधिक होनी चाहिए, इसलिए जैसे अमोनोटेलिक आप ऐसे ही याद कर लीजिए कंसेप्ट वाइज। और इसमें होमोसीरल पाया जाएगा। और इसमें सेक्सेस रिप्रोडक्शन कैसा पाया जाएगा, सेक्सेस are separate, मतलब मेल और फीमेल अलग अलग होंगे। और bony fish में फर्टिलाइजेशन जो पाया जाएगा वो एक्सटर्नल पाया जाएगा, ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट bony fish की बात कर रहे हैं हम लोग, इस में bony fish क्या होती है, they are mostly oviparous, ज़्यादातर जो होती हैं bony fish वो अंडा देने वाली ओविपेरस होती हैं। और डेवलपमेंट इसमें जो होता है वो डायरेक्ट होता है, कोई लार्वा स्टेज नहीं बनती, डायरेक्ट होता है। तो लार्वा डायरेक्ट का मतलब लार्वा स्टेज नहीं बनती है bony fish में, और मोस्टली अंडा देने वाली होती है, मोस्टली ओविपेरस होता है। तो ये चीज़। और चलिए हम लोग देख लेते हैं, एग्जाम्पल भी देख लेते हैं इसके, इम्पॉर्टेंट हैं। तो bony fish के एग्जाम्पल जो हैं सब क्लास में डिवाइड किए गए हैं, जैसे ऐसे आप हंड्रेड परसेंट याद कर लीजिए।
Bony fish में मैराइन फिश आती हैं। मैराइन फिश में जैसे कौन ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि मैराइन फिश कौन कौन सी होती हैं, तो आपको गलत नहीं करना है ये क्वेश्चन। ये देखिए मैराइन फिश कौन कौन सी होती हैं, ये देखिए मैराइन फिश जो होती हैं वो इक्जोसीटस होती हैं जिसको फ्लाइंग फिश कहते हैं, और हिप्पोकैम्पस होती हैं जिसको सी हार्स कहते हैं। एकदम अच्छे से देखिए, क्वेश्चन गलत नहीं करना है। इक्जोसीटस को फ्लाइंग फिश कहते हैं और हिप्पोकैम्पस को सी हार्स कहते हैं। ये मैराइन फिश हो गया। और फ्रेश वाटर फिश क्या होती हैं? Fresh water fish Labeo, rohu, catla, common carp, ऐसे मैंने याद किया था। लेबियो याद कर लीजिए, लेबियो कैटला कलैरिस याद कर लीजिए, तो लेबियो कैटला और कलेरियास ऐसे याद कर लीजिए। रोहू को क्या कहते हैं? लेबियो कहते हैं। कटला को क्या कहते हैं? कतला कहते हैं। और कलेरियास को क्या कहते हैं? मंगूर कहते हैं। तो ये फ्रेश वाटर फिश आपकी हो गई। और एक्वेरियम, एक्वेरियम को एक्वेरियम फिश भी होती है। बेट्टा इसको कहते हैं बेट्टा, बेट्टा को फाइटिंग फिश कहते हैं। और पेट्रोफिल्म को क्या कहते हैं? Angel fish. तो दो नाम आपको एक्वेरियम फिश में याद करना है, बेट्टा एंड पेट्रोफिल्म। और इसका सेकंड नेम तो जरूर याद होना चाहिए, बेट्टा को फाइटिंग फिश कहते हैं और पेट्रोफिल्म को एंजल फिश कहते हैं। तो ये चीज़ हो जाएगा। एक्वेरियम फिश कौन कौन सी हैं? Marine marine fish, fresh water fish और एक्वेरियम। तो ये तीनों आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। और लंग फिश को डिप्नोई फिश भी कहते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था एक बार। लैटिमेरिया भी पूछा गया था। और लेप्डोस्पायरन, ये सब एक बार क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया गया कि साउथ अमेरिकन लंग फिश का क्या नाम है, लेप्डोस्पायरियन कहते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। और एक बार ये भी प्रोटो प्रोटोप्टेरस प्रो प्रोटोप्टेरस, ये जैसे देखिए ये क्या लिखा है, पी आर ओ लिखा है, P R O T O, इसके आगे P R O T O Protopterus. African lung fish को क्या कहते हैं? प्रोटोप्टेरस कहते हैं। और लेप्डोसायरन को क्या कहते हैं? साउथ अमेरिकन लंग फिश कहते हैं। और ऑस्ट्रेलियन लंग फिश को क्या कहते हैं? नियोसिरेड नियोसिरेटोडस कहते हैं। तो ये तीनों आप देख लीजिएगा अच्छे से, क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये चीज़ हो जाएगा। तो चलिए हम एन सी ई आर टी से भी आपका कवर करा देते हैं। एन सी ई आर टी से ये था, एन सी ई आर टी से देख लीजिए कॉन्ड्रिक्थीज फिश है, ये देखिए Cartilaginous फिश का ये दिया गया है। नोटोकार्ड परसेंट मतलब हाँ, पूरे लाइफ में नोटोकार्ड प्रेजेंट होगा, माउथ लोकेटेड वेंट्रली होगा और gill slit are separate, gill slit अलग अलग हो गए and without operculum, operculum absent होगा। और इसमें the skin tough containing minute placoid scale present होगा। Cartilaginous फिश की बात कर रहे हैं। और they are modified placoid scale which are brachially directed, their jaw are very powerful, जबड़ा पावरफुल होगा इसमें, किसमें? कॉन्ड्रिक्थीज में। और they are swim constantly due to absence of air bladder, अब एयर ब्लेडर एब्सेंट होगा किसमें? Cartilaginous फिश में। देखिए एग्जाम्पल Cartilaginous फिश का Scoliodon, dog fish, Pristis, sawfish, ये दोनों नाम दिए गए हैं। जैसे ये एग्जाम्पल देख लीजिए Cartilaginous फिश का एग्जाम्पल आप लोग अच्छे से देख लीजिए।
हार्ट कितना चैम्बर पाया जाएगा Cartilaginous फिश में? टू चैम्बर हार्ट पाएगा। टू चैम्बर हार्ट मतलब वन आर्किल पाया जाएगा और वन वेंट्रिकल पाया जाएगा। ऐसे एक आर्किल होगा एक वेंट्रिकल होगा, क्योंकि दो ही चैम्बर हार्ट पाए जाते हैं फिश में। और इसमें एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि हार्ट ये फिश में जो मछली होती हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो मछली होती है इसमें क्रेनियल नर्व कितना पाया जाएगा, तो टेन पेयर, आप ऐसे यहीं पे लिख लीजिए टेन पेयर, दस जोड़े क्या पाए जाते हैं, टेन पेयर क्रेनियल नर्व पाए जाते हैं। C R A N I A L cranial nerve पाए जाते हैं। कितना जोड़ा? Ten pair, ten pair cranial nerve पाया जाता है फिश में। ये भी क्वेश्चन याद आ गया, तो चलिए हो गया आपका। तो ये देखिए electric organ, two chamber heart पाया जाएगा। सम सम फिशेस में कुछ फिश होती हैं जिसमें इलेक्ट्रिक आर्गन पाया जाएगा, जैसे जिसको टारपीडो कहते हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है कि इलेक्ट्रिक आर्गन फिश का क्या नाम है, टारपीडो। एंड पॉइजनस स्टिंग एक मछली में पाई जाती है, उसका ट्राइगान नाम है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। और Cartilaginous जो फिश होती हैं वो cold blooded, cold blooded means poikilothermous होती हैं, एनिमल्स होते हैं। पोइकिलोथर्मस का मतलब होता है they lack the capacity to regulate their body temperature, ये अपनी बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाती। मान लीजिए ठंडी पे जगह जाएंगी तो उनका बॉडी ठंडा हो जाएगा, गर्म की जगह जाएंगी तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर बैरी कर जाएगा, गर्म हो जाएगा। और जैसे ह्यूमन की बात कर लीजिए तो नाइन्टी कितना होता है, thirty thirty seven degree centigrade होता है। आप ठंडे पे जाएंगे तभी भी आप टेम्परेचर मेजर करेंगे तब भी आपका थर्टी सेवन में ही रहेगा, चेंज नहीं होगा। बट ये जो होती हैं Cartilaginous फिश, ये पोइकिलोथर्मस होती हैं, इनके बॉडी टेम्परेचर इन्वायरमेंट के हिसाब से चेंज होता रहता है। सेक्सेस देख लीजिए, सेपरेट पाया जाएगा, मेल में पेल्विक फिन्स पाए जाएंगी, बियर्स क्लास्पर्स पाया जाएगा। They have internal fertilization, cartilaginous fish में तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन पाया जाएगा, ये सब मैंने करा दिया है। Scoliodon dog fish, Pristis saw fish, Carcharodon great white shark, Trygon stingray, ये सब हो गया। ऑस्टिकथीज में देख लीजिए, मैंने अच्छे से बताया है। इसमें air bladder, operculum absent रहे, अपरकुलम इसमें पाया जाएगा, अपरकुलम पाया जाएगा। They have four pairs, इसमें गिल्स पाए जाएंगी, अपरकुलम पाया जाएगा। सेक्सेस और फर्टिलाइजेशन यूजुअली एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन पाया जाएगा। दे मोस्टली ओविपेरस, ज़्यादातर अंडे देने वाली मछली होंगी, किसमें, bony fish में। एंड डेवलपमेंट is direct, कोई लार्वा स्टेज नहीं पाया जाएगा। और एग्जाम्पल देख लीजिए, मैराइन फिश की, मैराइन bony fish का एग्जाम्पल एक्जोसिटस फ्लाइंग फिश कहते हैं, हिप्पोकैम्पस सी हार्स कहते हैं। और फ्रेश वाटर फिश एकदम अच्छे से देख लीजिए, लेबियो, रोहू, कैटला, कतला, क्लेरियास, मंगूर, ये फ्रेश वाटर फिश हो गया। और एक्वेरियम फिश जो आप देखते हैं, एक्वेरियम मीन्स जो मैन मेड के द्वारा बनाए गए थे, आर्टिफिशियल आप दुकान उकान पे देखते होंगे। Aquarium fish, betta fighting fish और पेट्रोफिलम एंजल फिश, ये आप दो नाम याद कर लीजिए किसके, एक्वेरियम फिश के। तो ये चीज़ हो गया पूरा कंप्लीट, हम लोग देख लिए bony fish और cartilaginous fish. तो I hope आपको समझ में भी आया होगा। तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। प्लीज़ आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, शेयर ज़रूर करें। और काफ़ी मेहनत से वीडियो बनती है, ऐसा तो है नहीं, एक वीडियो बनाने में समथिंग में दो से तीन घंटे लगते हैं। तो वीडियो को आप लोग ज़रूर शेयर करें। और जितने भी स्टूडेंट नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी का एंट्रेंस एग्ज़ाम देने देना है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में गवर्नमेंट कॉलेज से, उनको बीएससी नर्सिंग या पैरामेडिकल फार्मेसी के कोर्स करने हैं, तो अभी के जे एम यू का फॉर्म फिलअप हो रहा है, वहाँ से आप बीएससी नर्सिंग के लिए कर सकते हैं, या फिर S G P G I Lucknow, यहाँ से भी या अभी इस समय फॉर्म फिलअप हो रहा है बीएससी नर्सिंग के लिए, यहाँ से भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और अभी आपका बाकी है G S B M, G S B M Kanpur में बीएससी नर्सिंग का फॉर्म अभी बाकी है, और सी पी नेट सैफई इटावा का अभी आपका फॉर्म आना बाकी है। तो यहाँ का यहाँ तो काफ़ी कोर्स हैं, नर्स नर्सिंग के कोर्स हैं और पैरा के और फार्मेसी के कोर्स हैं, तीन कोर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। काफ़ी लगभग साढ़े छः सौ सीटें हैं। तो अभी यहाँ का फॉर्म नहीं आया है दो जगह का, जी एस बी एम का और सी पी नेट का। जैसे ही फॉर्म आएगा आपको सूचित किया जाएगा। आप लोग पढ़ाई हंड्रेड परसेंट जारी रखिए और आप चौबीस घंटे में अब आपको दस से बारह घंटे हंड्रेड परसेंट पढ़ने ही होंगे, तभी जाके आप फाइट कर पाएंगे, क्योंकि कंपटीशन बेस्ट है और कोर्स आपको अच्छा ही करना है, तो आपको अच्छे से पढ़ाई करनी होगी। और मेरे चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मैं अच्छे से करा रहा हूँ। मेरे चैनल का नेम है seat S E A T seat I N N double E T N double E T seat in NEET channel. जैसे ही आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे मेरे चैनल पे जाएंगे, वहाँ पे लगभग छह सौ वीडियो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों मिला के कराया हूँ। वीडियो पूरा जितना वीडियो उस पर पड़ी है सभी आप रिवाइज करना शुरू कर दीजिए, नहीं बाद में कहेंगे कि वीडियो काफ़ी है, अब एक ही वीडियो बनाइए सब क्वेश्चन उसी में हो जाए, तो ऐसा नहीं होगा। सभी वीडियो आपको देखने पड़ेंगे, फिर आप अच्छा कर पाएंगे। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन ज़रूर होगा अगर आप पूरा वीडियो फॉलो करते हैं। और वहाँ से क्वेश्चन अगर आता है, क्वेश्चन वहीं से आएंगे जितना मैं कराया हूँ, और वहाँ से अगर क्वेश्चन आते हैं आप गलत नहीं करते हैं तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन आपका कन्फर्म है, पक्का है एकदम, ये समझिए। तो ये चीज़ हो जाएगा। तो आप लोग पढ़ाई अपना अब शुरू कर दीजिए। Thank you.